तो आज का आपका टॉपिक है Coulter counter method. आज के इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं कि Coulter counter method होती क्या है, साथ ही साथ इसका डायग्राम देखेंगे, इसके एडवांटेज देखेंगे, डिसएडवांटेज देखेंगे और देखेंगे कि Coulter counter method जो है वो वॉल्यूम ऑफ पार्टिकल को किस लिए काम आता है, ये पार्टिकल के वॉल्यूम को पता करने में। तो पार्टिकल का वॉल्यूम कैसे पता करते हैं हम Coulter counter method से, इसी लेक्चर में सब जानेंगे। इससे आपको फाइव मार्क्स का क्वेश्चन बनता है और ये टॉपिक आपको B pharmacy fourth semester physical pharmaceutics unit number four micromeritics में दे रखा है और भी कई जगह पे ये टॉपिक दे रखा है जिसका नाम है Coulter counter method. तो चलिए स्टार्ट करते हैं Coulter counter method को।
अगर आपको और लेक्चर देखने हैं तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको Notes डाउनलोड करने हैं पीडीएफ फॉर्मेट में तो आप Telegram से जुड़िए, वहां पर मैंने आपको WhatsApp के बारे में बता रखा है, WhatsApp ग्रुप के बारे में। आप WhatsApp ग्रुप फीचर से जुड़िए और वहां से आप Notes को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का लेक्चर।
तो देखिए जो Coulter counter method होता है, जैसा कि मैंने आपको कहा Coulter counter method से आप पता कर सकते हो पार्टिकल का वॉल्यूम, कि जो हमारा पार्टिकल है, suppose this is the particle जो मैंने यहाँ पे डॉट डॉट से बना रखे हैं, जो हमारा पार्टिकल है उसका वॉल्यूम क्या है ये हम पता कर सकते हैं Coulter counter method से। ओके, और यहाँ पर जो पार्टिकल साइज होती है वो होती है वन माइक्रोमीटर टू थाउजेंड माइक्रोमीटर। जो पार्टिकल साइज होती है वो होती है वन माइक्रोमीटर से लेके हजार माइक्रोमीटर। तो पार्टिकल साइज होती है एक माइक्रोमीटर से हजार माइक्रोमीटर, वही यूज होती है Coulter counter method में। और Coulter counter method में हम पार्टिकल का वॉल्यूम पता करते हैं। ठीक है, तो पार्टिकल साइज क्या होती है? अरे सर ठीक है, चार बार याद करवा दिया आपने कि पार्टिकल साइज होती है एक माइक्रोमीटर से हजार माइक्रोमीटर, और यहाँ पर हम पार्टिकल का वॉल्यूम पता करते हैं। चलिए डायग्राम से समझते हैं। यहाँ पे आपको डायग्राम बना के दे रखा है जहां पर आपको भरा हुआ है इलेक्ट्रोलाइट का सॉल्यूशन, इधर भी है इलेक्ट्रोलाइट का सॉल्यूशन, और दोनों तरफ आपने लगा रखी है rods. This is the electrodes. Okay, तो दोनों तरफ इलेक्ट्रोड्स हैं, इधर भी इलेक्ट्रोलाइट का सॉल्यूशन है, इधर भी इलेक्ट्रोलाइट का सॉल्यूशन है, पर इधर जो इलेक्ट्रोलाइट का सॉल्यूशन है उसके साथ यहाँ पर आपको दे रखे हैं पार्टिकल्स, जिसका आपको वॉल्यूम पता करना है। ठीक है, तो इस तरह से आपको सेटअप तैयार करना है। यहाँ पर आपको दो इलेक्ट्रोड चाहिए और दोनों तरफ इलेक्ट्रोलाइट के सॉल्यूशन चाहिए। और यहाँ पर जो ये इलेक्ट्रोड है, इस इलेक्ट्रोड में आपको एक छोटा सा ऑरिफिस देखने को मिलता है, इसे हम बोलते हैं स्मॉल गैप। स्मॉल गैप को हम क्या बोलते हैं? Orifice. This is the orifice, यहाँ पे लिखा हुआ है। ओके, तो जिस तरफ पार्टिकल होंगे उसी तरफ के इलेक्ट्रोड में ऑरिफिस होना चाहिए।
ठीक है, तो ये सेटअप आपको तैयार करना है। ठीक है सर, हमें समझ में आ गया, दो इलेक्ट्रोड है, दोनों इलेक्ट्रोड को डिप किया हुआ है इलेक्ट्रोलाइट के सॉल्यूशन में, और जिस तरफ इलेक्ट्रोलाइट के सॉल्यूशन के साथ पार्टिकल्स होंगे, this is the particles, okay, ये है पार्टिकल्स। तो जिस तरफ पार्टिकल होंगे उस तरफ की इलेक्ट्रोड में एक ऑरिफिस होगा, एक छेद होगा, एक स्मॉल होल होगा। ठीक है, अब जैसे ही यहाँ पे क्या होता है, जैसे ही इन इलेक्ट्रोड्स को मैं कनेक्ट करता हूं, यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होता है। क्या जनरेट होता है बच्चों? पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होता है। तो जैसे ही इन इलेक्ट्रोड में करंट फ्लो होता है, यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होता है। आपने पढ़ा होगा क्लास ट्वेल्थ में, इलेवेंथ में करंट इलेक्ट्रिसिटी। तो वहां पर क्या होता था, जैसे ही करंट फ्लो होता था, सपोज करंट फ्लो हो रहा है, तो करंट फ्लो होने के साथ पोटेंशियल डिफरेंस बनना शुरू हो जाता था, पोटेंशियल में डिफरेंस बनना शुरू हो जाता था। तो यहाँ पर भी वही होता है, जैसे ही करंट पास होता है पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होने लग जाता है। ठीक है, अब पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होने से होगा क्या, देखो यहाँ पर जैसे ही पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होगा, यहाँ पे जो पार्टिकल्स है वो मूव करेंगे, और वो मूव करके क्या करेंगे, इलेक्ट्रोलाइट को रिप्लेस करेंगे। तो पार्टिकल ने कितना इलेक्ट्रोलाइट रिप्लेस किया, कितने वॉल्यूम में, वो वॉल्यूम हम मेजर कर लेते हैं यहाँ पर। ठीक है, तो सिंपल सा है, जब भी हम करंट पास करेंगे पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होगा, और जैसे ही पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होगा, यहाँ पर जो पार्टिकल है वो मूव करेंगे, और पार्टिकल मूव करके आएंगे ऑरिफिस की तरफ, और यहाँ पे जो इलेक्ट्रोलाइट लगा होगा ना उसको रिप्लेस कर देंगे। देखो ध्यान से सुनो, करंट जनरेट हुआ, पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट हुआ, और पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होने की वजह से ये जो पार्टिकल है ये जाएंगे ऑरिफिस की तरफ, इस छेद की तरफ, और यहाँ पे जो इलेक्ट्रोलाइट का सॉल्यूशन पहले से ही है, कहां से आया, इलेक्ट्रोलाइट का तो सॉल्यूशन है ना, पहले से यूज कर रहे हैं हम, तो पूरे पे इलेक्ट्रोलाइट होगा यहाँ पे, तो जो इलेक्ट्रोलाइट का सॉल्यूशन है यहाँ पर उसको ये रिप्लेस कर देगा, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, पार्टिकल आ जाएगा, यहाँ पर अब पार्टिकल आ जाएगा। तो यहाँ पे हम इजीली वॉल्यूम डिटेक्ट कर सकते हैं कि पार्टिकल का वॉल्यूम क्या है। तो वही सब आपको यहाँ पे लिखा हुआ है। By this method we can detect the volume of particle. Okay, और यहाँ पे आप देखिए पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट करते हैं करंट से। जैसा कि मैंने आपको कहा, सबसे पहले हमने करंट पास करा, करंट पास करने की वजह से पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट हुआ, पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होने की वजह से ये जो पार्टिकल है ये ऑरिफिस की तरफ मूव करे और यहाँ पे जो इलेक्ट्रोलाइट का सॉल्यूशन था उसको रिप्लेस कर दिया। ठीक है, और यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करने से जैसे ही ये सब हो रहा है, जैसे ही पार्टिकल आ रहे हैं ऑरिफिस पे और इलेक्ट्रोलाइट के सॉल्यूशन को रिप्लेस कर रहे हैं, हम ये सब कैसे देखेंगे, हमारी आंखों से तो दिखेगा नहीं, तो हमें करना पड़ेगा इसको एम्पलीफायर। एम्पलीफायर लगाएंगे, एम्पलीफाई करेंगे। क्या करेंगे, एम्पलीफाई। तो एम्पलीफाई करेंगे एम्पलीफायर की मदद से। तो हमने लगा दिया एक एम्पलीफायर जिसने ये सब डिटेक्ट कर लिया और हमें आ गया रिकॉर्ड।
ठीक है, हमें मिल गया रिकॉर्ड, हम उससे बना लेंगे हमारा चार्ट वगैरह जो भी है। तो हमें यहाँ पे कैसे पता लगा कि कितना पार्टिकल ने कितना इलेक्ट्रोलाइट को रिप्लेस किया, तो वो हमें पता लगा एम्पलीफायर से। इसने एम्पलीफाई करके हमें बताया, एम्पलीफायर ने एम्पलीफाई करके डिटेक्टर को बताया और डिटेक्टर ने क्या करा, रिकॉर्ड करके हमें बता दिया। नाम से पता लग रहा है डिटेक्टर, डिटेक्ट करने वाला, और जैसे ये डिटेक्ट कर लेगा रिकॉर्ड आ जाएगा हमारे पास। ठीक है, तो एम्पलीफायर एम्पलीफाई करके हमें डिटेक्ट हुआ और डिटेक्ट करके रिकॉर्डर के पास रिकॉर्डिंग आ गई, कितना हुआ, कितना वॉल्यूम है, सब कुछ। ठीक है, तो यहाँ पर वही सब थ्योरी लिखी है कि करंट पास किया, पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट हुआ, पार्टिकल मूव करे, इलेक्ट्रोलाइट का सॉल्यूशन मूव हुआ, उसको एम्पलीफायर से कनेक्ट किया और डिटेक्टर से कनेक्ट किया, फिर डिटेक्टर ने डिटेक्ट करके रिकॉर्डिंग दी, फिर वो रिकॉर्डिंग किसकी मदद से मिली, रिकॉर्डर की मदद से मिली। तो इस तरह से यहाँ पे मैंने सारी थ्योरी आपको लिखी हुई है और यहाँ पर ये बता भी रखा है कि इलेक्ट्रोड पे क्या हो रहा है, ऑरिफिस है, और ऑरिफिस है तो ऑरिफिस पे क्या है, इलेक्ट्रोलाइट का सॉल्यूशन, तो पार्टिकल आएगा और उसको वो रिप्लेस कर देगा। तो इस तरह से हम वॉल्यूम को मेजर कर लेते हैं। अब देखते हैं Coulter counter method के एडवांटेज क्या क्या है। तो जो Coulter counter method होता है वो एक रैपिड मेथड है। आपको तो लग रहा है पार्टिकल आएगा वो रिप्लेस करेगा, पर आप ध्यान से सुनना, 4000 पार्टिकल पर सेकंड रिप्लेस हो जाते हैं। एक सेकंड में 4000 पार्टिकल जो है रिप्लेस कर देंगे इलेक्ट्रोलाइट के सॉल्यूशन को। तो जो Coulter counter method है वो काफी अच्छी मेथड है, क्योंकि यहाँ पर हम एक सेकंड में 4000 पार्टिकल का वॉल्यूम पता कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर हम साइज डिस्ट्रीब्यूशन भी पता कर सकते हैं। साइज डिस्ट्रीब्यूशन का एनालाइज हम कर सकते हैं, एनालिसिस हम कर सकते हैं, और वो भी बहुत कम टाइम में। तो ये एडवांटेज देख रहे हैं हम कोल्टर काउंटर के। पहला तो 4000 पार्टिकल पर सेकंड हमें वॉल्यूम पता लग जाएगा, दूसरा साइज डिस्ट्रीब्यूशन का पता लग रहा है, ठीक है, साथ ही साथ कम समय में पता लग रहा है, जो शॉर्ट स्पेन ऑफ टाइम है वो हो रहा है, मतलब कम टाइम में हमें पता लग रहा है साइज डिस्ट्रीब्यूशन का। Next is accurate result. Result कैसा आएगा यहाँ पर, एक्यूरेट आएगा। तो एक्यूरेट रिजल्ट है, साइज डिस्ट्रीब्यूशन का पता लग रहा है, शॉर्ट टाइम में पता लग रहा है, रैपिड मेथड है जहां पर हम 4000 पार्टिकल पर सेकंड का पता लगा सकते हैं। ठीक है, अब इसकी बुराई करते हैं, डिसएडवांटेज देखते हैं। इलेक्ट्रोलाइट जरूरी है, हमने देखा दोनों कंटेनर में हमने क्या भरा था, इलेक्ट्रोलाइट भरा था, तो इलेक्ट्रोलाइट बहुत ज्यादा चाहिए इसमें। Second is water soluble and polar particle not use. जो वाटर सोल्यूबल होते हैं वो हम यूज नहीं कर सकते, क्योंकि वाटर सोल्यूबल होंगे पार्टिकल तो वो तो वैसे ही घुल जाएंगे, फिर वो निकलेंगे ही नहीं, उसी में डिसॉल्व हो जाएंगे। तो वाटर सोल्यूबल के लिए नहीं है ये कोल्टर काउंटर। ओके, तो जो इलेक्ट्रोलाइट है वो तो चाहिए, ये एक दिक्कत है कि इलेक्ट्रोलाइट ज़्यादा अमाउंट में चाहिए, दोनों कंटेनर में फुल होने चाहिए इलेक्ट्रोलाइट। हमने देखा था ना दोनों में इलेक्ट्रोलाइट थे, यहाँ पर आप देखिए ये इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन, ठीक है, दोनों में, तो दोनों में इलेक्ट्रोलाइट होने चाहिए, वो भी ज़्यादा अमाउंट में हमें चाहिए। दूसरा है वाटर सोल्यूबल को हम यूज नहीं ले सकते, जो पार्टिकल वाटर सोल्यूबल होंगे थोड़ी देर बाद मैं देखूंगा तो ये तो खुद ही सोल्यूबलाइज हो जाएंगे, कुछ फर्क ही नहीं पता लगेगा हमें। ठीक है सर, हमें यहाँ तक क्लियर हो गया कि एक तो इलेक्ट्रोलाइट हमें ज़्यादा चाहिए, दूसरा ऐसे पार्टिकल यूज़ नहीं कर सकते जो कि वाटर सोल्यूबल हो, क्योंकि वो खुद ही घुल जाएंगे, तो फिर हम उनका वॉल्यूम कैसे पता करेंगे। या फिर ऐसे पार्टिकल जो पोलर नेचर के हो, या फिर आप बोल लो पोलार नेचर के हो। ठीक है, नेक्स्ट इज एग्लोमरेशन, ये भी एक दिक्कत है। अब एग्लोमरेशन क्या होता है मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पे मैंने आपको बोला कि पार्टिकल क्या कर रहा है, पार्टिकल आ रहा है और यहाँ के इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन को रिप्लेस कर रहा है, ठीक है, जिससे हमें पार्टिकल के वॉल्यूम का पता लग रहा है। पर क्या होगा अगर यहाँ पे पार्टिकल इकट्ठा होने लग जाए तो, इस तरह से गुच्छा बना ले तो हो सकता है पार्टिकल गुच्छा बना ले, रिप्लेस करते टाइम इकट्ठा हो जाए, एग्लोमरेट कर ले, क्या कर ले, एग्लोमरेट, गुच्छा बना ले। तो यहाँ पर एग्लोमरेशन हो सकता है, पार्टिकल जो है इस तरह से, इस तरह से गुच्छा बना सकता है। ठीक है, तो ये भी दिक्कत वाली बात है, अगर ऐसा हुआ तो हमारे रिजल्ट में वेरिएशन आएगा, एक्यूरेट रिजल्ट हमें नहीं मिलेगा फिर। तो these are the disadvantage. Okay, सबसे पहला है इलेक्ट्रोलाइट चाहिए, दूसरा वाटर सोल्यूबल और पोलर पार्टिकल को हम यूज नहीं कर सकते, तीसरा एग्लोमरेशन। एडवांटेज भी हमने देखे, डिसएडवांटेज भी हमने देखे, काम कैसे करता है वो भी देखे, एम्पलीफायर, डिटेक्टर, रिकॉर्डर भी लगा दिया, उससे पहले हमने नॉर्मल भी बता दिया। ठीक है, तो इस तरह से हमने पूरा Coulter counter method आज समझा। आई होप आपको लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर आपको किसी और टॉपिक से रिलेटेड डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, मैं उसके ऊपर आपके लिए लेक्चर जल्द ही अपलोड कर दूंगा।